Hello मेरे प्यारे छात्रों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार, आपके अपने परिवार में, जहां पर आप सभी लोगों के लिए सिलेक्शन की मैं बात करना चाहता हूं और डेफिनेटली सिलेक्शन के लिए जद्दोजहद कर रहा हूं और डेफिनेटली वैकेंसी इंक्रीज पर भी बहुत बड़ी चीजें आप लोगों के लिए लगातार की जा रही हैं। मैंने अभी भी ट्वीट करके आया हूं और आप लोगों को भी करना है, ये रुकना नहीं चाहिए। आज भी आप माहौल बना सकते हैं अगर आप चाहें बनाना तो। तो डेफिनेटली आप सभी लोगों को नहीं रुकना है और ना ही झुकना है और आगे बढ़ते रहना है, ये बात ध्यान रखना बस। आइएगा शुरुआत करते हैं आज के प्यारे से परि-, आज प्यारे से सेशन में Catch the Math गणित का सेट नंबर वन डेली आपके लिए ग्यारह बजे चलेगा और आप सभी लोगों को बहुत आगे ले जाएगा, बहुत आगे। ये आप सभी लोगों का सबसे ज्यादा पसंद किया हुआ, जो ऐसा, जो अभी रेलवे में सिलेक्शन लेकर बैठे हैं उन बच्चों से एक बार पूछिए कि CTM जानता है क्या, CTM को जानता है क्या, वो बताएंगे कि CTM क्या है। हाँ, और आपको पता है यहां पर ना केवल CTM, CTS और CTR भी चालू हो चुके हैं। कैच द साइंस सुबह नौ बजे, कैच द रीजनिंग शाम को छह बजे डेली। पढ़ाई करो यार, कोई कसर नहीं छोड़ी जाएगी और ना छोड़ेंगे हम लोग, ठीक है। हाँ, चलिए, अभी नहीं तो कभी नहीं, और सच बात है ये, अभी नहीं तो कभी नहीं, और सिलेक्शन जरूर होगा, ये ध्यान रखना, सिलेक्शन जरूर होगा। केवल और केवल पद इंक्रीज हो जाए, और वो मोस्ट प्रोबेबली कोशिश है कि हम अगर ये काम करते रहेंगे तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ हमें होने वाला है, मिलने वाला है। तो आप सभी लोगों के लिए increase railway vacancy, ALP vacancy, इस पर आपको ट्वीट, अ, हैशटैग चलाना है और गिव एज रिलैक्सेशन, ये आज भी कर देना। मैं कह रहा हूं कि दस सेकंड भी नहीं लगते, अगर आप कॉपी पेस्ट करके डालोगे तो आपको दस सेकंड भी नहीं लगेंगे, लेकिन आप एक टैग, एक अगर ट्वीट कर दोगे तो आप सारे, बहुत सारे बच्चों का भला हो जाएगा। तो ये प्लीज आप ये काम करिए, क्योंकि अगर वैकेंसी इंक्रीज होती है तो सबका फायदा है इसमें, सब लोगों का फायदा है, ठीक है मेरे दोस्तों। तो आप सभी लोगों के लिए मैंने आज तेईस जनवरी को भी ट्वीट कर दिया है, तेईस जनवरी को भी मैंने अभी ट्वीट कर दिया है कि वैकेंसी इंक्रीज करो, एज रिलैक्सेशन दो, ये सब कुछ मैंने लिखा और आप सभी लोग इस पर भी रीट्वीट कर सकते हैं, तो जाकर अभी रीट्वीट भी कर देना, ठीक है। अभी नहीं तो कभी नहीं। आज शाम को तीन बजे, आज शाम को तीन बजे मैं मेंसुरेशन आपको पढ़ा रहा हूं, तो आप सभी लोग शाम को तीन बजे मेंसुरेशन यहां पर आ सकते हैं पढ़ने, ठीक है। कैच द साइंस सुबह नौ बजे होता है, कैच द रीजनिंग शाम को छह बजे होता है, तो कैच द साइंस हो चुका है। और एक बहुत बड़ी, बहुत बहुत ज्यादा बड़ी आप लोगों के लिए दिल से अनाउंसमेंट करने जा रहा हूं, और ये दिन मेरे लिए खास है, आप सभी लोगों के लिए खास है। सत्ताईस तारीख की सुबह ग्यारह बजे क्या है आपको पढ़कर बताता हूं, और हर बच्चे के लिए सिलेक्शन की एक नींव रखूंगा मैं इस दिन। मेरी तरफ से आप सभी को आपकी जिंदगी बनाने वाला फ्री तोहफा मैं देने वाला हूं, जहां पर नई रणनीति, नया टाइम टेबल, नई शुरुआत आप सभी के लिए खास, क्योंकि Quick tricks by Sahil sir ही कराएगा आपको एग्जाम पास। तो चलिएगा स्टार्ट करते हैं चीजों को बिना किसी देरी के। बिग अनाउंसमेंट, नई रणनीति नई शुरुआत, 27 जनवरी 11 बजे जुड़ना ना भूलें पूरी टीम के साथ, और सब बताएंगे अपनी स्ट्रेटेजी कि आकाश सर आपको यूट्यूब पर क्या कराने वाले हैं, कैसे कराने वाले हैं, क्या-क्या चीज देने वाले हैं, हरीश भैया आपको क्या कराने वाले हैं, कैसे कराने वाले हैं, क्या-क्या चीज देने वाले हैं, और Sahil Sir आपके क्या कराने वाले हैं, कैसे कराने वाले हैं, क्या-क्या चीज देने वाले हैं, ये सब चीजें पता चलेंगी। तो 27 तारीख सुबह 11 बजे नए टाइम टेबल के साथ जुड़िएगा आप लोग, ठीक है। अब आते हैं आगे। आपको अगर मेरे कोई भी कोर्सेस लेने हैं, मेरा railway का शानदार कोर्सेस चल रहे हैं अपनी एप्लीकेशन पर, बेधड़क होकर जुड़िए, आप निराश महसूस नहीं करोगे। सबसे अच्छा सिलेबस सबसे अच्छे तरीके से कवर करवाया जा रहा है, ऑफर भी आपको अपनी एप्लीकेशन पर मिल जाएगा, तो आराम से आप जुड़ना। सभी विद्यार्थी जुड़ रहे हैं, पढ़ रहे हैं और पढ़ाई चालू कर दी गई है, ठीक है। चलिए अब एक चीज सर, CTM में आप क्या करोगे, क्या है स्पेशल, क्या है स्पेशल CTM में, क्या है स्पेशल CTM में, मेरी Catch the Math में क्या स्पेशल रहने वाला है। पहला पॉइंट, सबसे पहले जितने भी प्रीवियस ईयर पेपर आए हैं ALP के, ALP के, उनके रेफरेंस क्वेश्चन मैं लूंगा, उनके रेफरेंस क्वेश्चंस मैं लेने वाला हूं इसमें, ठीक है। दूसरा, 2018 से 22 में या 2018 से 23 तक के जो railway के क्वेश्चंस, मतलब railway के जितने भी पेपर हुए हैं, जैसे कि बीच में अपना एनटीपीसी भी हुआ था, अभी ग्रुप डी भी लगा था थोड़े दिन पहले, उसके साथ साथ ALP भी हुआ है, जूनियर इंजीनियर भी हुआ है, तो इन सभी एग्जाम्स के क्वेश्चंस भी मैथ के देखकर इस सेट में डाले जाएंगे। तीसरा, आपका जो latest easy to moderate level के क्वेश्चंस जो लेटेस्ट अभी एग्जाम हुए हैं, जैसे कि दिल्ली पुलिस हुआ है, एसएससी का कोई भी एग्जाम हुआ है, वहां से हर दिन नई नई चीजें लाई जाएंगी आपको, ठीक है। चौथा, जितने भी आपके स्टेट एग्जाम्स में डीआई आपके आती है पेपर में, है ना, जो अपना railway का पेपर है उसमें डीआई आती है, स्टेट एग्जाम्स और ALP और आपने जो टेक्नीशियन और क्या नाम है अपना ये ग्रुप डी में जो डीआई आई है वो आपको करवाई जाएंगी। तो एक Catch the Math, आप सभी लोग कभी भी इतनी सारी चीजों को एक साथ कंपाइल नहीं कर सकते घर पे प्रैक्टिस करने से। तो Catch the Math आप सभी लोगों के लिए एक बहुत बड़ा कह सकते हैं सेगमेंट उभर कर आएगा, और आपको पता है इसकी क्वालिटी क्या है। अब सर Catch the Math में सिर्फ इतना ही होगा? नहीं, जैसे कि हम हमारे पास क्या होगा, देखो टॉपिक बहुत सारे आते हैं railway में, हाँ हर पेपर में टॉपिक बहुत बहुत सारे टॉपिक है, बहुत सारे टॉपिक हैं, तो बहुत सारे टॉपिक है, तो हमारी कोशिश ये रहेगी जैसे कि हमने हर टॉपिक कवर करना है। मेरा मेरा पर्सनल प्लान ये है, जैसे मान लो स्टैटिस्टिक्स है, आज के सेट में नहीं डाला तो आज के सेट में जो अलग होगा ना वो पांच सेट में चलेगा, फिर स्टैटिस्टिक्स के पांच दो दो क्वेश्चन हर सेट में आया करेंगे। उससे कोई टॉपिक भी अगर आपका कमजोर रहेगा तो हम उसको डेली बाय डेली एक पर्टिकुलर टॉपिक पर भी ध्यान रख के काम करते रहेंगे। जैसे कि कई बच्चों के बंदूक से गोली निकली वाला क्वेश्चन नहीं आता कई बच्चों को, तो वो आप मुझे डेली कमेंट में बताओगे कि सर मुझे इस टॉपिक में प्रॉब्लम है। जैसे आपने 25 क्वेश्चन का सेट किया, आप 25 क्वेश्चन के सेट में आपको लगता है यार ये टॉपिक के क्वेश्चंस और होने चाहिए, आप मुझे कमेंट करोगे, मैं रात को जब पेपर बनाऊंगा तो मैं उस टॉपिक को पर्टिकुलर ध्यान में रखते हुए आपको रिकमेंड कर दूंगा कि यार ये टॉपिक मैं डाल देना हूं इसमें, ठीक है। हाँ, तो ये सब चीजें मैं लगातार चल रहा हूं। साथ के साथ वैकेंसी इंक्रीज वाले मुद्दे पर आप लोग लगातार ट्वीट करते रहिए और जो भी बच्चा ट्वीट करते रहो, क्योंकि वो मेन काम है। अगर आप तैयारी नहीं करोगे तो बड़ी दिक्कत है। दिक्कत क्यों है? क्योंकि आप घर पे बैठ के करोगे क्या, मुझे ये बता दो। चलो पूरे दिन आपने ट्वीट कर दिया आज, तो आपके पास घर पे बैठने के लिए कुछ नहीं है। रियल बात यही है। मैं भी कभी कभी ये सोच रहा हूं कि चलो मैं ट्वीट कर रहा हूं, मैं सपोर्ट के लिए दो चार वीडियो बना दूंगा, मैं कोई दिक्कत नहीं है, और मैं बना रहा हूं लगातार, लेकिन पढ़ाना ना पढ़ाना कोई विकल्प नहीं है, है ना। तो आप पढ़ाई जरूर करो, पढ़ाई में दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपके लिए, ठीक है भैया। यहां तक मेरी बातें आपको समझ में आई? Catch the math कैसे चलेगा ये क्लियर हो गई? Catch the math कैसे चलेगा ये क्लियर हो गया भाई? एक बार आप सभी लोग यस करके थम्स अप कर दीजिए कि वाकई में इसी सेशन का आपको इंतजार था, वो घड़ी आ गई आ गई। यहां पर मैं इस चीजों को कंसीडर कर रहा हूं, अगर आप लोगों को कुछ और कंसीडर करवाना है तो बता दो, क्योंकि अभी तो ये पहला सेशन है जो मैं बनाकर लाया हूं। आप लोगों को अगर इसमें कुछ भी एड ऑन करवाने हैं चीजें तो मेरे को बता देना, आप बेधड़क होकर बता देना, क्योंकि मैं उसको रिवैम्प करता रहूंगा अपने आप, ठीक है। चलिए अब आइए पहले प्रश्न की तरफ चलते हैं। ट्रिग्नोमेट्री आपके पेपर में आता है। ट्रिग्नोमेट्री आपको सबसे खतरनाक लगता है क्योंकि आप सॉल्व करना नहीं जानते हो या सॉल्व करना नहीं चाहते हो। आइए सॉल्व करके बताओ कि क्या होगा इसका आंसर।
आइए अब ना केवल आपको क्वेश्चन बताया जाएगा, उस क्वेश्चन से संबंधित कंसेप्ट भी बताए जाएंगे, वरना फिर मतलब नहीं है प्रैक्टिस कराने का, क्योंकि प्रैक्टिस का पर्पस यही है हमारा। तीन सर्वसमिकाएं बहुत फेमस होती हैं, तीन जो, तीन जो रूल्स है ना बड़े फेमस है ट्रिग्नोमेट्री में, और आप में से बहुत सारे बच्चों को वो रूल आते हैं। पहला रूल होता है क्या, साइन स्क्वायर थीटा। तीन रूल या तीन आइडेंटिटी इनको बोलते हैं सर्वसमिकाएं, identity. Sine square plus cos square theta is equal to one, one plus tan square theta is equal to क्या होता है बताओ, सेक स्क्वायर थीटा। और one plus cot square theta is equal to होता है कॉसेक स्क्वायर थीटा। सर ये क्यों लिख रहे हो, क्योंकि पता होनी चाहिए, तीन फेमस आइडेंटिटी हैं, और धीरे धीरे लिखते जाओगे तो एक, एक दिन सारे फॉर्मूले याद हो जाएंगे पेपर से पहले। आइए सर जी, one minus cos square theta क्या है, one minus cos square theta, तो कॉस स्क्वायर थीटा इधर चला जाएगा, तो इसको क्या मैं साइन स्क्वायर थीटा लिख सकता हूं? हाँ लिख सकते हो। और अभी लिखा देखो one plus cot square theta, तो one plus cot square theta कितना हो जाएगा, कॉसेक स्क्वायर थीटा। अब आप लोग जानते हैं, सब लोग जानते होंगे या नहीं जानते उन्हें बता देते हैं हम कि यहां आप एक जान रखिए कि साइन थीटा हमेशा जो है वो कॉस थीटा का, कॉसेक थीटा का उल्टा होता है, और कॉस थीटा जो है वो आपका सेक थीटा का उल्टा होता है, और जो टेन थीटा है वो आपके कॉट थीटा का उल्टा होता है। ये आपस में एक दूसरे के उल्टे रहते हैं ना। तो यहां से जब आप देखेंगे कि इससे ये कट चुका है, तो एक में से अगर एक चला गया तो आपका जीरो आ गया, तो जीरो आपका आंसर आ चुका है, किसी को कोई दिक्कत नहीं है। और उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोगों ने सही जवाब दे दिया होगा आसानी से। ठीक है भैया, चलिए अगला प्रश्न आपके सामने रखा हूं, एक बार क्वेश्चन को पढ़ लेना और पढ़ के बताओ कि कौन से कौन से चैप्टर से है और कैसे होगा और क्या कंसेप्ट लगने वाला है। ये तीनों चीजें नहीं आ रही है तो सीखना है, आ रही है तो एक स्टेप आगे हो, अदरवाइज तो हम समझाएंगे आपको।
अब ये क्वेश्चन कौन से कंसेप्ट से है जरा समझते हैं कि सर जी 4.55 मीटर लंबे 5.25 मीटर चौड़े एक आंगन में समान आकार के वर्गाकार टाइल लगाए गए हैं, तो प्रयुक्त टाइल का अधिकतम आकार ज्ञात कीजिए। वो टाइल मैक्सिमम कितने आकार की हो सकती हैं? वो टाइल मैक्सिमम कितने आकार की हो सकती हैं? अधिकतम आकार निकालना है। ये क्वेश्चन है एचसीएफ का, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर का। 455 मीटर का मतलब होता है 455 सेंटीमीटर, क्योंकि एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं? एक मीटर में 100 सेंटीमीटर होते हैं, यानी कि अगर 4.55 है तो 455 लिखा जा सकता है और इसको 525 सेंटीमीटर लिखा जा सकता है। अगर आपको हाईएस्ट कॉमन फैक्टर निकालना हो तो सबसे बढ़िया जुगाड़ बताता हूं कि आप सभी लोग दो, जितनी भी संख्याएं दे रखी हो उनमें जो न्यूनतम अंतर है वो देख लो। तो आपके पास दो ही संख्याएं हैं, इसमें से इसको घटाओ तो 5 में से 5 गया तो 2 और ये हो गया 70। क्या 70 ऑप्शन में मौजूद है? नहीं है। तो क्या 70 का कोई टुकड़ा मौजूद है? हाँ है। या तो डिफरेंस होगा या डिफरेंस के टुकड़े होंगे। तो डिफरेंस का टुकड़ा 35 आ रहा है और 35 आपका क्या हो जाएगा? हाईएस्ट कॉमन फैक्टर हो जाएगा। यानी कि वह टाइल, टाइल कितनी अधिकतम लंबाई की टाइल आ सकती है? 35 सेंटीमीटर अधिकतम लंबाई की टाइल आ सकती है। अब क्वेश्चन यहां नहीं रुकता, क्वेश्चन कहता है भैया कि टाइल 35 सेंटीमीटर की आ सकती है। अब इसमें एक क्वेश्चन और बनता है जिसे आप में से कई बच्चे समझ गए होंगे कि सर कहां लेकर जाना चाहते हैं। मैं वहीं लेकर जाना चाहता हूं जहां आप सोच रहे हैं कि यहां पर यह बताओ कितनी टाइल निकल जाएंगी। अगर इतनी लंबाई चौड़ाई का आंगन है तो कितनी टाइल लगेंगी? तो यह होता है कि लंबाई इंटू चौड़ाई, लंबाई इंटू चौड़ाई बटे वर्गाकार टाइल की डायमेंशन कितनी है? 35 बाई 35। तो यहां अगर टाइलों की संख्या पूछे तो एचसीएफ निकालकर डिवाइड करना पड़ता है। अब भैया 35 का पहाड़ा बोल लीजिए भाई, 35 एकम 35 और बचे ये हो गया 10 और 35 दिया 105, तो ये 13 आ गया। ठीक है, 35 एकम 35 और बचे कितने, 17, और ये 5 बार जाएगा 15, 13 इंटू पंद्रह, पंद्रह तिया पैंतालीस, पंद्रह एकम पंद्रह और चार उन्नीस, एक सौ पचानवे टाइल। सही है तरीका ये? ये क्वेश्चन भी बनता है यहां पर। अरे क्या कर रहे हो यार, 28? अरे भाई मैं, अरे महाराज क्या कर रहे हो तुम, हैं? 38 होगी, 28 होगा, क्या कर रहे हो भाई?
यहां क्षेत्रफल की बात है, कुछ और नहीं निकालना कि कितने फूल लगाए जा सकते हैं, कितनी पंक्तियां लगाई जा सकती हैं, वो नहीं पूछ रहा हूं। यहां मैं पूछ रहा हूं कि कितनी टाइलें लगेंगी, तो यहां क्षेत्रफल का हिसाब चलेगा। क्या कर रहे हो यार? <laughs> अरे बताओ, जोड़ के दे रहे हो आंसर। ऐड कहां करते हैं? ऐड वहां करते हैं जब मैं कुछ संख्या दे दूं कि भाई इसमें कितने लीटर देल पानी निकल सकता है, तो लीटर निकल जाता है, संख्या निकल जाती है। बट यहां हम एरिया की बात करते हैं तो एरिया डिवाइड करना पड़ता है, जोड़ना थोड़ी है। <laughs> हेलो, खेल हो गया तुम्हारे साथ। अगला क्वेश्चन देखिए, करके दिखाइए। <coughs> यहां एरिया की बात आ रही है ना, इसलिए डिवाइड करना है। एरिया को एरिया से डिवाइड करेंगे तभी हो पाएगा। देखिए क्वेश्चन कैसे होता है सर, 128 का 128 का 25 बटे आठ परसेंट, पच्चीस बटे आठ परसेंट का मतलब पच्चीस बटे आठ सौ, ठीक है। परसेंटेज को हम एक बटे सौ कहते हैं, तो एक्स की वैल्यू निकालो। तो सर जी ये हो जाएगा पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस दूनी पचास, पच्चीस तिया पचहत्तर, बचे कितने पांच, पच्चीस दूनी पचास, और बत्तीस से कितनी बार चला गया ये चार बार, तो x की वैल्यू चार निकल कर आ गई है। किसी को कोई भी परेशानी नहीं होनी चाहिए। आनंद उठाइए चीजों का, बढ़िया तरीके से कवर करिए। जिनका बेसिक क्लियर है वो आराम से आ, तरीके से पढ़ाई करो। मेरे यहाँ पर यूट्यूब पर बहुत अच्छा कंटेंट दूंगा, बहुत अच्छे से मेहनत कराऊंगा, आपको कहीं भटकने की जरूरत ही नहीं है, किसी भी सब्जेक्ट में नहीं है, क्योंकि हर हर चैप्टर हर सब्जेक्ट की बेहतरीन फैकल्टी आपको पढ़ा रही है। आप देखिए उनकी क्लास एक बार, ठीक है। साथ के साथ जिनका बेसिक क्लियर नहीं है, मेरा बैच चल रहा है, काफी दिनों से चल रहा है, उसी में जुड़ना है। कोई नया बैच लेने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि जो नए बैचों में देंगे वो मैं फ्री दूंगा आपको, ठीक है, ये मेरी गारंटी है। जो मेरा फाउंडेशन है रीजनिंग का, जीके का, वो फाउंडेशन जरूर लो आप, जिनका बेसिक क्लियर नहीं है, पहले ही बता देता हूं, जिनको सिलेक्शन लेना है। नंबर सिस्टम स्टार्ट हो रहा है कल से मेरा, ठीक है। हाँ, अगला क्वेश्चन आपके सामने है, एक बार आप ट्राई जरूर करो कैसे बनेगा, कौन सा कंसेप्ट इस क्वेश्चन में लग रहा है। क्वेश्चन को पढ़कर कॉन्सेप्ट मुझे बताना है, कॉन्सेप्ट बताना है, और फिर क्वेश्चन को आपको सॉल्यूशन देना है, फिर क्वेश्चन का सॉल्यूशन देना है। दोनों चीजें हम लेकर चलेंगे अब, कॉन्सेप्ट और सॉल्यूशन।
आइए सर, 300 मीटर लंबी दीवार को 9 पुरुष या 11 स्त्रियां 15 दिन में बना सकती हैं, 18 पुरुष तथा 15 स्त्रियां कितने दिन में बनाएंगे? ठीक है, ठीक है, ठीक है। कॉन्सेप्ट है एमडीएच और चैप्टर है एम, कॉन्सेप्ट है एमडीएच, चैप्टर है टाइम एंड वर्क, चैप्टर है टाइम एंड वर्क। ठीक है, सॉल्यूशन क्या होगा? 9 पुरुष है, या आता है तो बराबर आता है, हाँ, और 11 महिलाएं हैं, वही 300 मीटर है, 15 दिन में बना सकती हैं। तो यहां से महिला और पुरुष की जो क्षमता निकल कर आ गई वो निकल कर आ गई ग्यारह इंटू नौ। टाइम एंड वर्क में एक ही फॉर्मूले से पूरा चैप्टर डिपेंड होता है कि आप कितने समय में कार्य कर रहे हो, कितनी क्षमता के साथ कर रहे हो और आपका कार्य क्या है, ये आपका आता है। टाइम क्या ले रहे हो, किस क्षमता से कार्य कर रहे हो और आप सभी लोगों के लिए काम क्या है। चलो बढ़िया है। अगर हम आगे बात करना चाहें, आगे बात करना चाहें, आगे भी मेन मुद्दा समझने की कोशिश करना जरा कि 300 मीटर लंबी दीवार को 9 पुरुष 11 स्त्रियां 15 दिनों में बना सकते हैं। बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छा लगा। इसी के बिहाफ पर क्वेश्चन बनता है कैसे, 9 पुरुष, पुरुष की एफिशिएंसी 11, कितने दिनों में? 15 दिनों में। कितना मीटर? 300 मीटर। क्या बना सकते हैं? दीवार बना सकते हैं। इसी को कंपेयर करना पड़ता है। कंपेयर करो, 18 पुरुष, 18 पुरुष, पुरुष की एफिशिएंसी 11, 22 महिलाएं, एक महिला 9 की है तो 22 महिलाएं, 22 इंटू नौ, ये टोटल एफिशिएंसी हो गई। 800 मीटर लंबी दीवार कितने दिनों में बनाएंगी? 800 मीटर लंबी दीवार बनानी है, कितने दिनों में बनाएंगी? आप में से किसी को एमडीएच लगाने में प्रॉब्लम तो नहीं है ना? देखो मैं दोबारा बताता हूं, ये तो आपकी हो गई एम, ये हो गई आपकी डी, ये हो गया आपका काम, ये पूरा आपका एम, एम मतलब एफिशिएंसी कहते हैं इसको, है ना। हाँ, ये आपका दिन जो आपको निकालना है और ये आपका हो गया काम। इन दोनों को कंपेयर कराने के बाद आपका आंसर आना चाहिए। नोट कर लो।
ठीक है, अगर हम ये कह सकते हैं आप लोगों को कि सर 11 से काटिए, 11 से काटिए, 11 से काटिए, 11 से काट दीजिए दो बार, ठीक है, और 9 से भी काट सकते हो, 9 से काट दिया दो बार और 9 से 9 कट गया, तो यहां पर कितना आ रहा है पंद्रह बटे तीन सौ, पंद्रह बटे तीन सौ और दो और दो चार बटे आठ सौ और इंटू डी। आराम से सॉल्व हो पा रहा है। ये शॉर्टकट होता है सॉल्व करने का कि यहां 11 दोनों में कॉमन था तो 11 से काट दिया, 9 दोनों में कॉमन था तो 9 से काट दिया। सॉल्व करने पर 0 से 0 चली गई, 3 से चला गया 5 बार, ठीक है, 3 से चला गया 5 बार, आठ पंजे चालीस बटे चार करेंगे तो कितना आ रहा है 10 दिन। तो भैया 10 दिन में ये पूरा काम हो रहा है या पूरा टास्क किया जा रहा है। आप में से कितने विद्यार्थियों ने सॉल्व किया कि वाकई में सर 10 डेज आंसर निकल कर आ गया? अच्छा लगा हो तो एक बार दबाकर लाइक कर दीजिए फटाफट से सभी विद्यार्थी, और ध्यान रखें ट्वीट करना नहीं भूलना है। क्लास तो आप ले रहे हो लेकिन ट्विटर पर ट्रेंड कराते रहना है वैकेंसी इंक्रीज को, क्योंकि वैकेंसी इंक्रीज भी होंगी और आपका सिलेक्शन भी होगा और आप पढ़ते भी रहेंगे। तो नुकसान किसी भी स्थिति में नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर आप केवल और केवल यही सोचते रहेंगे तो आप डिप्रेशन में चले जाएंगे। इस चीज को नहीं लेना है भाई, है ना। आप अपनी तैयारी भी करते रहो, ऐसा ना हो कि आप अपनी तैयारी छोड़ दो और आप सभी लोगों के लिए सारे काम चलते रहेंगे। ट्विटर कैंपेन भी होगा, अगर आप आज मीटिंग होती है, नया हैशटैग आता है तो उसे भी ट्रेंड करवाएंगे, लेकिन उनका काम अलग से चलेगा, उनके लिए वीडियो अलग से बन जाएंगी, वो अच्छी रहती है, डेडिकेटेड रहती है, सब बच्चे करते हैं। आप पढ़ाई करते रहे, ठीक है, ये ध्यान रखना। बस मैं तो आपको सलाह दे रहा हूं, बाकी आपकी मर्जी है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, एक बार ट्राई करिए कि क्या इसका जवाब आएगा, क्या इसका आंसर आप दे सकते हो। आपको पता है क्या ये क्वेश्चन कैसे होता है? सोचो।
आइए देखिए, दो वास्तविक हल होने का क्या लॉजिक होता है ये बता दें आप। अब दो वास्तविक हल होने का, ये क्वेश्चन ट्रिकी है, इस क्वेश्चन को भी हम ट्रिकी मान सकते हैं। और ये आपका रेलवे पूछा है, है ना। मैं आपको क्या समझाया था कि जो भी मैं Catch the Math बनाकर ला रहा हूं, मैं उस रेलवे के प्रोस्पेक्टिव से बनाकर ला रहा हूं, रेलवे के दृष्टिकोण से बनाकर ला रहा हूं। यहां केवल आपने केवल यह बोला गया है कि दो वास्तविक हल है। इसका क्या मतलब है भाई? देखिए, कभी भी द्विघात समीकरण की बात करते हैं तो उसमें एक तीन तीन दो कंडीशन, एक कंडीशन बनती है d ग्रेटर देन जीरो, एक कंडीशन बनती है डी बराबर जीरो, एक कंडीशन बनती है डी लेस देन जीरो। इस कंडीशन में अगर बात करें तो मूलों की प्रकृति क्या होती है, आप बता सकते हैं क्या? मूलों की प्रकृति, मूलों की प्रकृति अगर d ग्रेटर देन जीरो होगा तो आपको याद है, कुछ धुंधला धुंधला याद है, तो d ग्रेटर देन जीरो होगा तो आपके मूल वास्तविक भी होंगे और अनइक्वल होंगे। बहुत अच्छी बात कही है, यानी कि बराबर नहीं होंगे, वास्तविक होंगे, बराबर नहीं होंगे। अगर यहां लिखेंगे तो मूल वास्तविक होंगे और बराबर भी होंगे। यहां पर आपके जो मूल होंगे वो काल्पनिक होंगे, इमेजिनरी होंगे। कैसे होंगे? इमेजिनरी होंगे और बराबर नहीं होंगे, है ना, इमेजिनरी होंगे और बराबर नहीं होंगे। कंडीशन बहुत सारी बनती है, लिटरली आपको कंडीशन बहुत सारे लोगों को नहीं पता है, बहुत कंडीशन बनती है इसमें भी, अगर क्वेश्चन, क्वेश्चन एग्जामिनर परेशान करना चाहे आपको तो। हाँ ठीक है, तो क्या है कॉन्सेप्ट, जरा ध्यान देना, क्या है कॉन्सेप्ट, जरा ध्यान देना। रियल और अनइक्वल और रियल और इक्वल, इसमें कंडीशन कौन कौन सी बन सकती है सर? कंडीशन बन सकती है परिमेय और अपरिमेय वाली भी बन सकती है, परिमेय और अपरिमेय। अब मेरा पहला प्रश्न आप लोगों से यह आता है कि परिमेय और अपरिमेय मूल भी आते हैं सर, तो वो पहली कंडीशन के दौरान काम आएंगे, दूसरी कंडीशन के दौरान काम आएंगे या तीसरी कंडीशन के दौरान काम आएंगे? बस इतना बता दो। पहला क्वेश्चन पूछ रहा हूं, जनरल क्वेश्चन है आपके लिए ये, हाँ जनरल क्वेश्चन है। अभी नंबर सिस्टम चालू हो जाएगा कल, है ना, हाँ। और आज शाम को तीन बजे मैं मेंसुरेशन पढ़ा रहा हूं यूट्यूब पर। लॉजिक पर बात करो भैया, लॉजिक पर कि परिमेय और अपरिमेय कौन सी कंडीशन में काम आएंगे। पप्पू कह रहा है फर्स्ट में काम आएंगे, मोहित कह रहा है फर्स्ट में, आयुषी कह रही है फर्स्ट में। आ, कौन सी कंडीशन में काम आएंगे? आ, फर्स्ट में काम आएंगे, वेरी गुड। फर्स्ट में कैसे कैसे काम आएंगे बता सकते हो सर? ऐसे काम आएंगे कि अगर डी मान लो आपका अगर परफेक्ट स्क्वायर है, डी अगर आपका परफेक्ट स्क्वायर है तो परफेक्ट स्क्वायर है तो रैशनल रूट हो जाएंगे। कैसे हो जाएंगे? रैशनल। रैशनल का मतलब होता है परिमेय।
और डी अगर आपका नॉन परफेक्ट है, ये इतनी प्यारी कंडीशन है, बताओ। रेलवे पूछता है, मजाक नहीं कर रहा हूं मैं, और कोई बताता नहीं है, कोई भी टीचर इस क्वेश्चन को इतना एक्सप्लेन नहीं करेगा, क्योंकि मजा कैसे आएगा फिर, नहीं होगा तो एक्सप्लेन, है ना। आप एक बार लॉजिक को समझिए कि अब आप कभी जिंदगी में गलत नहीं कर सकते हो, क्योंकि आपको कंडीशंस पता लग चुकी हैं कि भैया परफेक्ट होगा तो क्या होगा, नॉन परफेक्ट होगा तो क्या होगा। अब ये डी का क्या लोचा है, ये डी क्या होता है, किसी भी द्विघात समीकरण का विवेचक b square minus four A C. किसी भी द्विघात समीकरण का विवेचक जो होता है, विवेचक का मतलब, विवेचक का मतलब डिस्क्रिमिनेंट, इसको विवेकतर भी बोलते हैं, विवेकतर भी बोलते हैं, और इसको इंग्लिश में डिस्क्रिमिनेंट भी बोलते हैं। सर ये जरूरी है क्या निकालना, तभी तो बता पाओगे कि भाई क्या है क्या नहीं है। अब आप मेरे को बताओ कि इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग दो वास्तविक हल है, कौन सी कंडीशन काम में आएगी बताओ। इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कौन सी कंडीशन काम आएगी, ये क्वेश्चन है मेरा। ये क्वेश्चन को पढ़ा आपने, अब मुझे बस पूछना है आपसे कि कौन सी कंडीशन काम में लोगे, ग्रेटर देन जीरो लोगे, इक्वल टू जीरो लोगे या लेस देन जीरो लोगे? है कोई बच्चा बताने वाला है क्या? आप इस क्वेश्चन में कौन सी कंडीशन काम में लोगे, ग्रेटर देन लोगे, लेस देन लोगे या इक्वल टू लोगे जीरो? हाँ, बहुत सारे बच्चे गलत बोल रहे हैं क्योंकि नॉलेज चाहिए। देखो इसके लिए, देखो यहां कुछ भी नहीं बोला है आपसे बेचारे ने, बोला है कि दो वास्तविक हल हैं, तो ये दोनों कंडीशन काम आएंगी यहां पर, क्योंकि केवल आपसे अनइक्वल और इक्वल का नहीं बोला कि समान लेने असमान लेने, तो आपकी जो शर्त काम आएगी वो काम आएगी d is greater than equal to zero. तो d की वैल्यू बी स्क्वायर माइनस का four A C is greater than equal to zero. अब वैल्यू पुट करता हूं, वैल्यू पुट करो सर जी, ए, ए तो ये आ गया, क्योंकि आप कंपेयर करोगे तो A x square B x plus का सी बराबर जीरो, तो आ, मतलब है ना प्लस का बी एक्स प्लस सी बराबर जीरो, तो ए बराबर तो कुछ नहीं है, बी बराबर आ गया चार, तो चार का हो गया सोलह minus four A C, four A की वैल्यू वन और सी की वैल्यू फोर बी। चलो बढ़िया है, greater than equal to zero. अभी कहानी बन गई, बस खेल खत्म। सोलह ग्रेटर देन इक्वल टू सोलह बी और b is less than equal to one. अगर आप में से जितने भी छात्र होशियार समझते हैं खुद को, गलत करके आ जाओगे अगर कंडीशन को ढंग से नहीं समझ पाए तो। मानते हो नहीं मानते हो? मजा आ गया नहीं आ गया क्वेश्चन में? और क्वेश्चन कराना बड़ी बात नहीं थी, मैं डायरेक्ट कराता तो तुम कर तो लेते, बट आपको क्लैरिफिकेशन नहीं मिलता कि इक्वल टू क्यों हुआ।
क्योंकि इक्वल टू की कोई अलग कंडीशन नहीं बनती है। देखो कोई अलग कंडीशन नहीं है, लेकिन बोला गया है कि रियल रूट वाली लेनी है, तो रियल रूट तो दोनों में हो रहे हैं ना, इसलिए इक्वल टू जीरो वाली कंडीशन ली। एग्जामिनर अगर निर्दयी होता तो वो यहां क्या कह सकता था, B B less than one देता एक ऑप्शन आपको, और 70% या 80% छात्र ऑप्शन नंबर ए लगाकर आते और उनका गलत हो जाता। रियल बात है ये, रियल बात है। तो आप प्लीज ऐसी चीजें समझिए जिससे कि आपको डाउट क्लियर हो। ऐसा रटने वाला काम करना नहीं है मेरे भाई, है ना। क्वेश्चन कराने के लिए हम नहीं आए हैं, क्वेश्चन समझाने के लिए आए हैं कि क्वेश्चन कैसा आता है। वो थोड़ा टाइम आपको लगेगा, बट आपको चीजें सीखनी पड़ेंगी। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, आराम से क्वेश्चन को पढ़ो। बेहतरीन प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, एक बार ट्राई करो, देखिए कौन करता है, देखिए तो सही कौन करता है। यह है क्वालिटी, और हमारा काम यही है कि कैसे क्वेश्चन को सीखना है वो पहले सिखाया जाए बच्चे को। अब ये क्वेश्चन बहुत फेमस क्वेश्चन है। मैं मेरा मैं कह रहा हूं ना कि आप दिन भर में कोई भी मिक्स प्रैक्टिस नहीं कर रहे हो या कुछ भी नहीं कर रहे हो, और अगर आप मेरे CTM को लगा रहे हो तो ये मोर देन सफिशिएंट रहेगा आपके लिए, है ना। मोर देन सफिशिएंट ये रहेगा, ये आपको खुद को महसूस हो जाएगा, है ना। <coughs> बिंदु P और Q त्रिभुज ABC की भुजा क्रमशः AB और AC पर इस तरह से है कि रेखाखंड PQ भुजा BC के समांतर है। यदि त्रिभुज APQ और ABC का क्षेत्रफल इतना है। चलो, तो मैंने एक ट्राइंगल बनाया, बोला ट्राइंगल, ट्राइंगल है ABC है, ट्राइंगल ABC है, और AB और AB और AC पर जो भुजाएं हैं वो बिंदु P और Q हैं, और P और Q क्या है, BC के पैरेलल है। नए छात्रों के लिए आराम आराम से बताना पड़ता है मुझे, तो आप लोग बिल्कुल भी गुस्सा नहीं होना।
ठीक है कि सर इतना आराम से क्यों, समझाने के लिए बस, मेरे को करना नहीं है, आपको सिखाना मेरे को पहला पर्पज है, है ना। और पी क्यू आपका पैरेलल है इसके, तो ऐसी शर्त कभी भी आएगी और आएगी 100%। तो ये कौन सी थ्योरम को बिलोंग करता है? पहली बात तो ये थेल्स थ्योरम होती है, लेकिन ये थ्योरम का लॉजिक ही नहीं है। ये जो क्वेश्चन है ये थेल्स थ्योरम का नहीं है, ये क्वेश्चन तो सिमिलरिटी का है। किसका क्वेश्चन है? सिमिलरिटी का। तो हाँ, अब आप कह सकते हो कि सो सिमिलरिटी के कॉन्सेप्ट से ही थेल्स थ्योरम बनी है सर। हाँ, ये बात आपकी उचित है। जो थेल्स थ्योरम है वो सिमिलरिटी यानी कि समरूपता से ही बनी है। चलो, अब समरूपता क्या कहती है कि दो त्रिभुज आपस में समरूप होंगे अगर उनकी संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होगा। यदि दो त्रिभुज आपस में समरूप होते हैं तो यहां पर उनके क्षेत्रफल का अनुपात दे रखा है सर, ए पी क्यू का क्षेत्रफल 25 है, तो यहां मैं कह सकता हूं त्रिभुज ए पी क्यू का क्षेत्रफल जो है वो 25 है और त्रिभुज ए बी सी का जो क्षेत्रफल है वो आपका 36 है। क्या है? 36 है। तो आप लोग समझ के चलिएगा एक बार कि इनकी संगत भुजाएं क्या होंगी। तो आप इनमें से किसी एक भुजा को ले लो, जैसे मैंने इसकी एपी ले ली और मैंने इसकी एबी ले ली, तो इनकी संगत भुजाओं का जो अनुपात होगा वो उसका अंडर रूट हो जाएगा पांच बटे छह, यानी कि ये अनुपात 5 है तो ये पूरा 6 है तो ये 1 हो गया। कोई आफत दिक्कत? सिमिलरली यहां पर भी वही होगा, सिमिलरली यहां 5 है तो यहां 6 हो जाएगा। क्यों? अरे भाई ये बड़ी भुजा ले रहे हैं ना हम, तो ये आधी थोड़ी है, ये पूरी है इसलिए। तो एपी और पीबी का अनुपात, एपी और पीबी का अनुपात पांच अनुपात एक होगा। अब इनमें से कुछ भी पूछ सकता था, किसी भी भुजा का अनुपात पूछ सकता था, ठीक है। हाँ, आपको जो क्षेत्रफल का अनुपात होता है तो भुजाओं का अनुपात उसके वर्गमूल के बराबर हो जाता है, भुजाओं का वर्गमूल के बराबर हो जाता है। एक बार आप क्लियर कर देंगे यस करके, सर ठीक है, मजा आ रहा है, अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छे से समझाया जा रहा है, पढ़ाई करिए, हाँ बिल्कुल लगातार तरीके से करते रहिए। अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा। अब ये क्वेश्चन कौन से चैप्टर से है, बस मुझे कंसेप्ट बताना है कौन सा चैप्टर का कंसेप्ट है, और अगर फॉर्मूला याद हो तो ठीक है, और इसका फिर सॉल्यूशन करते हैं। तो दोनों चीजें आप मुझे बताइए। टाइम शुरू हो गया है आपका अब।
हरिओम। चलिए सर, ये क्वेश्चन तो लग रहा है पार्टनरशिप का, क्वेश्चन लग रहा है पार्टनरशिप का, और पार्टनरशिप में जो कॉन्सेप्ट काम आता है वो काम आता है investment into time is equal to profit. Investment into time is equal to profit, investment into time is equal to profit. ठीक है, ये कंसेप्ट काम का है, यानी कि निवेश और निवेश कितने समय के लिए हुआ और क्या लाभ आया। आपका निवेश और निवेश में समय और समय के साथ क्या लाभ उत्पन्न हुआ, क्या लाभ आया। ठीक है, ये मेन फॉर्मूला है, मतलब इसी के ऊपर पूरा चैप्टर टिका हुआ है, है ना। चलिए, हाँ, अब बोला गया है सर पी और क्यू 1400 और 1800 रुपए के निवेश की साझेदारी में प्रवेश करते हैं। वे लाभ के आधे हिस्से को व्यवसाय के संचालन में रखते हैं और शेष हिस्से को निवेश के अनुपात में बांट लेते हैं। ठीक है, शेष हिस्से को निवेश के अनुपात में बांट लेते हैं। लाभ में उनके अंतर इतना रुपया है तो कुल लाभ कितना रुपया है? सर पी और क्यू का जो अनुपात है 1400 और 1800 का जो अनुपात होगा सरल अनुपात निकालने पर सात अनुपात नौ। क्या यहां टाइम कोई रोल प्ले कर रहा है? आप कमेंट करके बताएंगे छात्रों, क्या समय की कोई बात है यहां? समय की कोई बात नहीं है। अगर समय की कोई बात नहीं होती तो निवेश प्रॉफिट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाता है, निवेश प्रॉफिट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाता है, यानी कि इतना निवेश है ना तो इसी निवेश में लाभ बटेगा और जो ये लाभों का अंतर है वो सैंतालीस है। सर सर ऐसा कैसे? अरे देखते जाओ, सैंतालीस है और दो रेशो बराबर सैंतालीस है तो टोटल लाभ कितना है? सोलह रेशो। तो दो अनुपात बराबर अगर सैंतालीस रुपया है तो टोटल सोलह रेशो बराबर क्या होगा? तो सर जी सोलह रेशो बराबर हो जाएगा आठ सातु छप्पन और आठ चौके बत्तीस और पांच सैंतीस। तो आप में से कई बच्चे कहेंगे सर तीन सौ छिहत्तर आंसर आ गया, क्या ये सही है? क्या 376, क्या 376 आपका सही उत्तर है क्या? अगर है तो क्यों है, अगर नहीं है तो क्यों नहीं है, और अगर नहीं है तो क्यों नहीं है? इसके साथ साथ ये बताइए कि प्रश्न में क्या ऐसा है जो उत्तर ना होने से इसको रोक रहा है। सर एक चीज है कि जब कभी भी आप आधे हिस्से को संचालन के लिए रख लेते हैं ना, तो वो हिस्सा आपका काम ही नहीं आया। बांटा हुआ हिस्सा आधा था, यानी कि जो ये हिस्सा है जो इन दोनों को मिला है वो आधा हिस्सा है, तो पूरा क्या होगा, इसका डबल। तो ये ध्यान रखने योग्य बात है। कभी भी व्यवसाय में पैसा दान दे दिया जाए, कभी भी व्यवसाय में पैसा दान दे दिया जाए या किसी व्यवसाय के किसी भी कॉमन काम में लगा दिया जाए, तो वो पैसा कभी बंटता नहीं है। जो पैसा का डिफरेंस आया वो जो बटे हुए पैसे से आया ना, वो उसका है वो, और वो पैसा आधा ही था जो बांटा गया। ओके, पूरा क्या होगा, पूरा डबल करना पड़ेगा, और क्या होगा, यही होगा पूरा पैसा तो। और क्या, ये खेल है। चलिए अगला प्रश्न आपके सामने है, आइए। क्वेश्चन कौन से चैप्टर से है, कौन सा कंसेप्ट यहां लग रहा है और कौन सा कंसेप्ट यहां लग रहा है और इसका सॉल्यूशन क्या होगा। मेरे फास्ट करने से आपके समझने का कोई ताल्लुकात नहीं है, मेरे आराम से समझाने से आपको समझ में आएगा, ये सिस्टम समझ लीजिएगा आप। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। बहुत बच्चों को लगेगा खींचिए सर, समय वो नहीं है अभी, है ना, समय समझाने का है, समझिए। आइए भैया आइए। कंसेप्ट है प्रॉफिट लॉस का, और प्रॉफिट लॉस में टाइप है, टाइप है क्वांटिटी सेम करने वाला। क्वांटिटी, क्वांटिटी मतलब मात्राओं को, मात्रा को समान करो, मात्रा को समान करो, सेम करो, ये टाइप है। तो कंसेप्ट तो प्रॉफिट लॉस वाला है और टाइप जो है वो मात्राओं को समान करने से जो पैसा निकलेगा वो सीपी और एसपी में बदल जाएगा, ठीक है। तो आठ रुपए में, आठ रुपए में नौ केले, आठ रुपए में नौ केले खरीदता है और नौ रुपए में आठ केले, नौ रुपए में आठ केले बेचता है।
तो यहां पर आपने आठ का गुणा किया जो कि करना ही था बहत्तर बनाने के लिए, और यहां पर आपने नौ का गुणा किया, करना ही था बहत्तर बनाने के लिए। क्वांटिटी सेम होने के बाद में इनका कोई रोल नहीं होता। अब क्वेश्चन यहां आ गया। अब क्वेश्चन का ये सीपी है, ये एसपी है। चौसठ में खरीदी हो रही है, इक्यासी में बेचान हो रहा है, सत्रह रुपए का प्रॉफिट है, चौसठ के रेस्पेक्ट में है, ठीक है। हाँ, इंटू सौ। अब सॉल्व कर लो बस। चार से काटा सर जी सोलह बार, चार से काटा आपने पच्चीस बार, अब पच्चीस से हल्का सा ज्यादा आएगा, पूरा सॉल्व कर लोगे, सोलह का टेबल बोल लोगे, अदरवाइज कोई मतलब ही नहीं है। छब्बीस पॉइंट कुछ आंसर आएगा। और रही बात प्रॉफिट की, तो प्रॉफिट होगा तो एक ही ऑप्शन है, सी ऑप्शन। तो सी ऑप्शन हो गया छब्बीस पॉइंट छप्पन का प्रॉफिट हो गया। हाँ, रीजनिंग की जो क्लास है छह बजे चलती है, प्रैक्टिस क्लास है ना यूट्यूब पर, ठीक है। और सत्ताईस तारीख के वो आपको अपनी जिंदगी का सबसे बेहतरीन तोहफा देने वाला हूं, सत्ताईस जनवरी को सुबह ग्यारह बजे, मजा आ जाएगा आपको। नई रणनीति, नया टाइम टेबल, नई शुरुआत, ठीक है। हाँ, क्लियर है? चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए आप। किसी संख्या का एक बटे पांच उसके एक बटे सात से दस अधिक है, तो दो तरीके हैं, या तो पांच और सात का एक एलसीएम ले लो पैंतीस, उसका एक बटे पांच करोगे तो सात इकाई, सात यूनिट है ना, एक बटे पांच किया तो, और एक बटे सात करोगे तो कितना हो जाएगा पांच इकाई। तो कितना ज्यादा है देखो, दो इकाई ज्यादा है, दो इकाई में दस के बराबर है। अब एक इकाई बराबर कितना आ गया, एक यूनिट बराबर आ गया पांच। अब संख्या आपने पैंतीस मानी थी, ये ये मानी हुई इकाई है, उससे तभी तो आसान आंसर हो पाया। तो पैंतीस जो मानी है वो एक्चुअल में कितनी है, पांच गुनी कर दो, एक सौ पचहत्तर। और एक्स मान के भी कर सकते थे आप, वो आपकी भी कॉल है, लेकिन हमें थोड़ा सा ट्रिक पर चलना पड़ता है पेपर के दृष्टिकोण को रखते हुए दिमाग में, है ना। 175 आपका राइट आंसर आ गया। अच्छा लग रहा है नहीं लग रहा प्लीज बताइए यार, है ना। दबाकर लाइक वाइक करते रहिए। और आ, मैं आपको फिर बोल रहा हूं कि आप हर चीज में मुझे सपोर्ट में पाएंगे, ये बात ध्यान रखना। तो वैकेंसी बढ़नी चाहिए और उसके लिए हम ट्विटर भी लगातार कर रहे हैं, मैंने अभी भी बताया, आप करिए। तो मैं किसी भी बच्चे को आहत नहीं करना चाहता हूं, बस इतना कहना चाहता हूं भैया आप अपनी प्रिपरेशन करते रहें, बस ये मैं आपसे कहना चाहता हूं, है ना। वो आप करते रहें, आप बिल्कुल भी टेंशन ना लें उस चीज की। अगला प्रश्न आपके सामने है, इसका कॉन्सेप्ट आप मुझे बताएं, इसका कॉन्सेप्ट आपको आप मुझे बताएंगे और उसके साथ साथ उसके साथ साथ आपका यहां क्या सॉल्यूशन होगा और ये कौन से कॉन्सेप्ट पर बिलोंग करता है, दोनों चीजें बताएं, आगे चलेंगे। सर जी कॉन्सेप्ट है इसका कॉइन बेस्ड, कॉन्सेप्ट है इसका सिक्कों पर आधारित, कॉइन बेस्ड है ना, सिक्कों पर आधारित, सिक्कों पर बेस्ड, ठीक है। और कंसेप्ट लगेगा रेशो वाला, ठीक है, रेशो प्रपोर्शन से सिक्कों पर आधारित ये प्रश्न है, ठीक है। एक डिब्बे में चौरासी सिक्के हैं सर, ये एक रुपया क्या होता है, और इसका एक फॉर्मूला भी होता है, वो भी लिखवा देता हूं। देखो हर चैप्टर एक ही फॉर्मूले पे काम कर रहा है। इसका फॉर्मूला क्या है याद है किसी को? मेरे को याद है, डिनोमिनेशन गुणा नंबर ऑफ कॉइन्स बराबर आपका जो पैसा बन रहा है वो वैल्यू। डिनोमिनेशन होता है प्रारूप, उस सिक्के का प्रारूप क्या है, एक रुपए का है, किसका है किसका नहीं है, और वैल्यू होती है मान, मूल्य, है ना, और ये होता है सिक्कों की संख्या। तो कितने सिक्कों की संख्या है उसके ऊपर ही डिपेंड करेगा आपका ये क्वेश्चन, सिक्कों की संख्या के ऊपर निर्भर करता है, राइट। हाँ सर फॉर्म अप्लाई कर दें क्या? अभी मत करो भाई, वैकेंसी बढ़ने दो। अभी मैं आपको बता दूं आ, कुछ ना कुछ एस्केलेशंस चल रहे हैं। अभी आपको बता दूं हर जोन से वैकेंसीज बढ़ने की लिस्ट भी आ चुकी है जो बाहर के लोग दे रहे हैं। रेलवे अभी ऑफिशियली उसको नहीं दिया है, लेकिन रेलवे जल्दी से जल्दी वैकेंसी की जो इंक्रीज वाली लिस्ट है वो देगा। हम उसके बिहाफ पर भी मैं आपको बताऊंगा कि आप किस जोन से फॉर्म भरेंगे, ठीक है। हाँ, और मैं आपको यह बहुत क्लियर बताऊंगा कि आप लोगों को जहां के आप बिलोंग करते हैं, जिस क्षेत्र विशेष के, उस वहां के हो तो कहां से भरना है। ऐसा नहीं है कि मेरे कहने पर आपने एक ही जोन से भर दिया, बाकी जोन में सबका सिलेक्शन हो गया, ऐसा नहीं। तो मैं वो पूरी एक गणित बताऊंगा, उस हिसाब से आप भर लेना उसमें जोन के हिसाब से, है ना। हाँ, और जब आपके लगेंगे कि भाई सब में बराबर है तो आप अपनी मर्जी से भरना, किसी को बताना मत। तो मैं यहां पर किसी जोन के बारे में बताने नहीं आऊंगा, मैं आपको यह बताऊंगा कि ये ये आपकी पोस्ट है और आप यहां से भर सकते हो, इतनी इतनी पोस्ट आ चुकी हैं। क्योंकि मैं बताऊंगा तो हो सकता है कि बच्चा इन्फ्लुएंस हो जाए और एक ही जोन में ज्यादा बच्चे आ जाए तो वहां फिर कट ऑफ ज्यादा चली जाएगी। तो मैं वो नहीं बताने वाला हूं, मैं सिर्फ और सिर्फ ये बताने वाला हूं कि आपके पास ये जोन है, अब आप अपने हिसाब से देखिए कि कौन से से आपको भरना है। उससे क्या होगा कि पूरी ट्रांसपेरेंसी रहेगी, किसी में घपला ही नहीं होगा फिर, ठीक है। हाँ, एज रिलैक्सेशन का भी उसी में आएगा भाई, है ना। वो वैकेंसी के मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि उसके लेटर घूम रहे हैं, है ना, इधर से उधर जा रहे हैं, बहुत सारी चीजें वो चल रही है ना। देखिए कल तक तो स्टाफ की छुट्टी ही थी ना यार, इसी वजह से तो अब देखिए अब 84 सिक्के हैं, एक रुपए और पचास पैसे और पच्चीस पैसे, एक रुपए पचास पैसे पच्चीस पैसे, ये आपका डिनोमिनेशन है। पचास पैसे के सिक्कों की संख्या पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या से दुगनी है और एक रुपए के सिक्कों की संख्या से चार गुनी है। किसकी? पचास पैसे की। एक रुपए की सिक्का, ये नंबर ऑफ कॉइन्स का रेशो बताया हुआ है लैंग्वेज में, अनुपात में। मैं लिखता हूं पचास पैसे के सिक्कों की संख्या पच्चीस पैसे से तो दुगनी है और एक रुपए से चार गुनी है। तो एक रुपए के अगर एक सिक्के हैं तो पचास पैसे के चार हो गए और इसके दो हो गए। क्या ये बात उचित है क्या? ये कैसे कर दिया सर? देखो ना भाई, पचास पैसे के पचास पैसे के सिक्कों की संख्या पच्चीस पैसे से दुगनी और पचास एक रुपए से चार गुनी है। ठीक है सर, बढ़िया है। अच्छा, यहां इंटू करोगे तभी तो वैल्यू बनेगा, और वैल्यू कितना है? वैल्यू वैल्यू की मतलब नहीं है, यहां तो सिक्के दे रखे हैं चौरासी, तो सीधे सीधे सिक्कों को बांट दो, तो सात अनुपात बराबर चौरासी, सिक्कों की संख्या ही बांटनी है, एक अनुपात बराबर बारह, यानी कि यहां से आ गया एक रुपए के बारह सिक्के, पचास पैसे के अड़तालीस सिक्के और पच्चीस पैसे के चौबीस सिक्के। तो पचास पैसे के कितने सिक्के हैं? अड़तालीस। तो यहां पैसा नहीं पूछा आपसे, केवल सिक्के पूछ लिए। लेकिन अब मैं मानने वाला आदमी हूं नहीं। अब मुझे बताओ थैले में कितने रुपए कितने होंगे, टोटल रुपए थैले में टोटल रुपए कितने होंगे? तो सर जी देखो, बारह रुपए के एक एक रुपए के बारह सिक्के, तो बारह रुपए यहां से हो गए, अड़तालीस सिक्के पचास पैसे के, यानी कि अड़तालीस सिक्के पचास पैसे यानी कि आधा रुपया, और चौबीस सिक्के पच्चीस पैसे के यानी कि एक चवन्नी, एक बटे चार। तो बारह प्लस का चौबीस प्लस का छः, तीस और बारह, तीस और बारह कितना हो जाएगा? बयालीस रुपया हो जाएगा भाई। मतलब कलेक्शन बयालीस रुपये का ही है।
टोटल पैसा थैले में बयालीस रुपया है। ठीक है भैया, टोटल पैसे का जो कलेक्शन है वो बयालीस रुपया है। अगला करेंगे, ये देखिए, अब ये दिखने में आपको खतरनाक लग रहा होगा बट है नहीं, लेकिन बच्चों को तो डराना ही होता है ना, तो एग्जामिनर डरा सकता है, और वो आपके सामने विकल्प भी दे दिया मैंने कि भाई ये चीज है डराने वाली। तो साफ साफ आंखों की आंखों में इशारे हो गए होंगे, सर ये तो एक बटे दो ही आ रहा है, इसमें तो मतलब क्या ही होगा, कोई मतलब है क्या ही करेगा, लेकिन कोई बात नहीं, बार वाला है, हालांकि इसमें कुछ अलग नहीं है करने के लिए, तो हम क्या बताएंगे आपको अलग से। हाँ, कौन सी वह सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या है जिसे 2736 से भाग कर दें और भागफल पूर्ण वर्ग बन जाए? यानी कि इनमें से ऐसी कौन सी संख्या हो इसको जिस इसमें से इसमें से किससे भाग कर दूं और वह एक पूर्ण वर्ग बन जाए, परफेक्ट स्क्वायर। तो ऐसे क्वेश्चनों को करने के लिए टुकड़े करने पड़ते हैं और वो देखना पड़ता है कि कौन से टुकड़े की वजह से इसकी जिंदगी खराब हो रही है। बताओ, अब ऐसे क्वेश्चन को कैसे करें सर? बहुत सारे बच्चों को टुकड़े नहीं करने आते। टुकड़े करने का तरीका ये होता है, 2736 है तो मेरे को जो दिख रहा है ना वहां से तोड़ना शुरू करता हूं मैं, 9 से तोड़ना शुरू करा मैंने, तो नौ तिया सत्ताईस, नौ चौके छत्तीस। अब मेरे को लग रहा है कि मैं 4 से तोड़ सकता हूं, तो मैंने देखा चार सत्ते अट्ठाईस और चार छह की चौबीस, फिर मैं 4 से तोड़ सकता हूं 19 बार। तो अब आप देखिए कि इसमें जितनी भी संख्याएं उपस्थित हैं, ये भी पूर्ण वर्ग है, ये भी पूर्ण वर्ग है, ये भी पूर्ण वर्ग है, लेकिन ये 19 अकेला काम खराब कर रहा है। यानी कि अगर इस संख्या को 19 से भाग कर दोगे ना तो पूर्ण वर्ग बन जाएगा। यानी कि इस संख्या को अगर 19 से भाग कर दोगे ना तो पूर्ण वर्ग बन जाएगा। हाँ, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखिए भाई, मेरी बात, एक बात और मैं आपसे पूछूंगा सबसे कि आप सभी विद्यार्थी जब मेरे यहां पढ़ते हैं, चाहे मेरे फाउंडेशन में पढ़ रहे हो, बहुत पढ़ रहे हैं, आप भी पढ़ेंगे, चाहे आप प्रैक्टिस कर रहे हो मेरे साथ, तो आपका पहला पर्पस क्या होना चाहिए? मैं फास्ट फास्ट चीजें कवर करवा दूं, आपको समझ में आए या ना आए उससे कोई मतलब नहीं होना चाहिए, या फिर मुझे अपना टैलेंट दिखाना है कि देखो यार मैं इतने सालों से पढ़ा रहा हूं तो देखो मेरी स्पीड कितनी तेज है या मेरी कैलकुलेशन कितनी फास्ट है, ये मेरा पर्पस होना चाहिए। या मेरा पर्पस वो होना चाहिए कि आप सभी लोगों को समझ में आना चाहिए, चाहे क्वेश्चन हो पंद्रह ही आज, बताओ क्या मतलब होना चाहिए। तो मुझे लगता है कि दूसरा वाला मतलब ज्यादा ठीक है। देखो यार, कभी भी एजुकेशन और नॉलेज वो चीज होती है जो आप सभी के भले के लिए दी जाती है, क्योंकि अगर मैं अपने गांव जाता हूं और आज मैं यहां पर यूट्यूब चैनल चला रहा हूं और इस यूट्यूब चैनल पे मेरी टीम पूरी काम कर रही है, और मैं मैं जिस अध्यापक से पढ़ा था एलकेजी या फर्स्ट सेकंड में, वो टीचर आज भी एलकेजी और फर्स्ट सेकंड के बच्चों को पढ़ा रहे हैं। उनको देखकर मैं गर्वान्वित महसूस करता हूं, क्योंकि इन टीचर्स की बदौलत आज मैं यहां हूं। उन्होंने नींव तो उन्होंने रखी है ना, तो वो बात आप समझना है ना कि आप सभी लोग हमेशा मुझे, जब मैं ये पढ़ा रहा हूं आप सिलेक्शन ले लोगे, आप जॉब लग जाओगे, लेकिन मैं आपको यही दो साल का कंपाउंड इंटरेस्ट पढ़ाता मिलूंगा। क्यों? क्योंकि मेरा काम है यही करना, हर साल बच्चे सिलेक्शन देना। अगला प्रश्न आपके सामने है, देखिए। अब देखो, एक निश्चित धनराशि पर दो साल का बारह परसेंट की दर से आ, साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर दे रखा है बहत्तर रुपया अंतर है ना, बहत्तर रुपया। तो आपको बता दूं पी आर स्क्वायर बटे हंड्रेड का जो स्क्वायर होता है, ये दो साल के साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज के अंतर का फॉर्मूला है। कैसे आया, क्यों आया, ये बहुत सारे बच्चों के मन में प्रश्न रहते हैं, नए नए के खासकर, लेकिन ये फॉर्मूला होता है, ठीक है। प्रिंसिपल आर की वैल्यू बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस, नीचे आपका दस हजार आ गया, और आप जब इसे सॉल्व कर रहे हैं तो बहत्तर से काटेंगे दो बार, तो प्रिंसिपल आपका निकल कर आ जाएगा पांच हजार, और यही आपका एक सही ऑप्शन भी है और आंसर भी है। तो फॉर्मूला आप लिख लीजिए। हाँ, तीन साल का क्या होगा वो समय आने पर लिखवा देंगे सब आपको, है ना। हाँ, ठीक है, ठीक है मेरे दोस्तों, हाँ ठीक है, क्लियर है? कोई इशू तो नहीं आ रहा ना? इशू नहीं आना चाहिए अभी तक, है ना? पंद्रह ही करेंगे, चिंता ना करो, पंद्रह ही करेंगे। बट ऐसे क्वेश्चन, मतलब ऐसा मन करता है कि यार आपको बहुत कुछ सिखाऊं। आप ये सोचिए आज से हम CTM शुरू कर रहे हैं और आपकी फीलिंग उस लेवल की पहुंचे कि यार ये बंदा सिलेक्शन करवा देगा, वो बहुत जरूरी है। आपका माइंडसेट क्लियर होना बहुत जरूरी है कि यार क्वालिटी कहते किसे हैं पता हमें चल जाए बस। अब इस क्वेश्चन को आप देखो एक बार, पंद्रह करेंगे लेकिन पंद्रह क्वेश्चन में पंद्रह टाइप आपके क्लियर हो जाएं, वो है मजा। अब ऐसे क्वेश्चन यार दिल को छूते हैं, दिल को छू जाते हैं क्वेश्चन। देखो A plus B plus C का होल स्क्वायर क्या होवत है, ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर प्लस का C square plus two times of A B plus का बी सी प्लस का सी ए। सर ये क्या कहना चाह रहे हो आप? मैं वही समझाना चाह रहा हूं कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं, अभी आपको समझ में आ जाएगा। ए प्लस बी का सोलह, सोलह तीन अड़तालीस आया, A square B square C square मैंने सोलह घटाया, और यहां से देखिए, यहां से मैं जब इसको सॉल्व कर रहा हूं ए बी बी सी और सी ए, तो लॉजिक क्या होता है वो समझना। सर जी ये बत्तीस बटे दो, तो ए बी प्लस का बी सी प्लस का सी ए भी आपका कितना निकल कर आ गया, सोलह ही निकल कर आ चुका है। तो कभी भी जिंदगी में याद रखना कि A square B square C square बराबर हो जाए A B B C C A के, तो निश्चित तौर पर ए बराबर होता है बी के, बी बराबर होता है सी के, ये तीनों आपस में बराबर होते हैं, ये हमेशा होगा, इसलिए इनका अनुपात एक अनुपात एक अनुपात एक हो जाएगा, इसलिए इनका अनुपात एक अनुपात एक अनुपात एक हो जाएगा। याद रखने योग्य बिंदु क्या है यहां पर? याद रखने योग्य बिंदु है ये, याद रखने योग्य बिंदु है ये वाला पॉइंट है, फॉर्मूला आपका जो मेन फॉर्मूला है आपका, ठीक है। चलिए अब लास्ट क्वेश्चन कर रहे हैं पंद्रह, ठीक है, इसको करेंगे बस, ठीक है। चलिए इसको करो आराम से और फिर बताना कि सेशन कैसा लगा और क्या हम इसमें मॉडिफाइड करें या फिर आप संतुष्ट हैं, ये भी बताना, जैसा कि मैंने बताया पूरा प्लान आपको, ठीक है। और मेरी क्या प्लानिंग है मैं बता चुका हूं कि किस बच्चे को क्या करना है, और शुरुआत कर दो। सिलेबस को कवर करने में टाइम लगता है ना, मतलब ये एक एक दिन भी बहुत कीमती है, ये समझ लेना बस आप। <laughs> कौन सा कंसेप्ट लगेगा इसमें?
यशराज पूछ रहे हैं सर अड़तालीस कहां से आया? यशराज ये अड़तालीस A plus B plus C का होल स्क्वायर है और A plus B plus C चार रूट तीन है, तो इसका स्क्वायर करोगे तो चार का स्क्वायर सोलह और रूट तीन का स्क्वायर तीन। सत्तर को दो भागों में बांटा ताकि एक भाग का छह गुना दूसरे भाग का नौ गुना दोनों मिलकर चार सौ अस्सी के बराबर हो जाए। दो भागों में बांटा, और ये हमारा फेवरेट मेथड है। अभी कुछ बच्चों को लगेगा नहीं, लेकिन जैसे ही दो तीन सेटों में कराऊंगा ना, विजन मेरा इस तरह का है। तो एक भाग का छह गुना बोल रहे हो, दूसरे भाग का नौ गुना बोल रहे हो, यानी कि इस भाग का भी अगर आप छह गुना बोलोगे तो सत्तर का छह गुना कितना होना चाहिए था? सत्तर का छह गुना चार सौ बीस होना चाहिए था, लेकिन है कितना? चार सौ अस्सी। ये साठ कहां गया? क्योंकि सर आपने दूसरी संख्या में तीन एक यूनिट में कम किया है, तो साठ की जो कमी आई वो बीस यूनिट ये होगा। तो दूसरा भाग अगर बीस है तो पहला भाग आपका पचास होगा। क्या बात है सर, क्या बात है। ठीक है, चलिए मजा आ गया। हाँ, हमेशा छोटे वाले से लेना है। पूरा छह माना तो छह से देखा कि सत्तर को छह गुना कर दूं तो चार सौ बीस होना चाहिए था, लेकिन हो तो चार सौ अस्सी रहा है, तो साठ की गड़बड़ तीन कम करने की वजह से, तो ये बीस है तो ये पचास संख्या होगी। ये था पूरा सेशन। अगर वाकई में दिल से अच्छा लगा हो तो लाइक भी करें, शेयर भी करें, मैं आपको गारंटी देता हूं आपको मजा आ जाएगा। सर ये बाकी क्वेश्चन हम कल करेंगे और ये चलेगा, है ना, मतलब पेपर इस तरह से सिखाए जाएंगे आपको, तो आप कर भी ला सकते हैं। होमवर्क में आपको ये दे रहा हूं मैं, आप एक बार ट्राई भी कर लेना। हर तरह का क्वेश्चन है यार, आप सोच भी नहीं सकते हो कि मैं कहां तक की मेहनत करवा रहा हूं आपको। ये, ये नया अपडेटेड कंटेंट है, आपको लग जाएगा अपने आप पढ़ते पढ़ते। चचेरा कोंकड़ आम भेजे, प्रतिदिन निश्चित संख्या में आम खाए थे, आम साठ दिन तक चल चले। अभय चच, का चचेरा भाई राजीव उसके साथ छुट्टियां बिताने आया, दोनों ने छत्तीस दिन तक आम खत्म कर दिया। आपके रेलवे में आया हुआ क्वेश्चन है ग्रुप डी में। अब आप बताओ, तुम जिंदगी में अगर पन्ने भी पलटने बैठो ना तो हो सकता है चौथे महीने आप इस तरह का क्वेश्चन करोगे, क्योंकि ना तो आपको कोई सिखाएगा ना आपको कोई बताएगा और ठन ठन हो जाएगा। और रियलिटी है कि हर चीज काम आती है, प्रैक्टिस अपनी जगह है, कंसेप्ट अपनी जगह है, हर चीज अपनी जगह है। ठीक है, तो भैया आप सीखने का ही तो खेल है। पैरों की संख्या, सब कुछ, डीआई, आनंद लीजिए यार आप पढ़ के बस, है ना। चलिए सर, आज दोपहर तीन बजे क्या होगा? आज दोपहर तीन बजे मेंसुरेशन होगा, जिसको थ्योरी पढ़नी है वो आ जाना, मेंसुरेशन तीन बजे हम करेंगे डिस्कस। ठीक है भैया। सीटीआर होगा नौ छह बजे। आकाश सर रीजनिंग का भी सेशन सीटीआर चल रहा है, अपना सीटीएस भी चलता है, कैच द साइंस सुबह नौ बजे। सत्ताईस जनवरी को मेरी तरफ से सुबह ग्यारह बजे आप सभी के लिए तोहफा आने वाला है। नई रणनीति, नया टाइम टेबल, नई शुरुआत आप सभी के लिए खास। नई रणनीति, नई शुरुआत आप सभी के लिए बहुत कुछ है खास।
बस मजा आ जाएगा। आप सभी लोग जुड़ जाना 27 तारीख को सुबह 11 बजे, लोगों तक शेयर कर देना, बिग अनाउंसमेंट करने वाला हूं। इसकी पीडीएफ आपको math by Sahil sir Telegram channel पर मिलेगी। इसकी पीडीएफ आपको math by Sahil sir Telegram channel पर मिलेगी और quick tricks by Sahil sir official पर भी मिल जाएगी। सीबीटी वन का पैटर्न बहुत क्लियर है मुझे, आप सभी लोगों को भी क्लियर होगा, क्योंकि सफलता का कोई शॉर्टकट नहीं है और हम शॉर्टकट देते भी नहीं है। आप सभी छात्रों को मेरा आ, कल से, कल वेनसडे है ना, कल वेनसडे है, आप सभी छात्रों के लिए बता रहा हूं, कल बुधवार है और बुधवार से आपका शुरू हो रहा है नंबर सिस्टम। अब जो भी बच्चा मेरे साथ बैच में जुड़ गया है तो कोई दिक्कत ही नहीं है, जिसको बेसिक से पढ़ना है आंख बंद करके जुड़ जाना, विश्वास ऐसा रहेगा। अभी ऑफर भी चल रहा है कि आप सभी लोगों का सिलेक्शन करवा देंगे ये बैच से। इसमें मैंने देखो ये सब करवा दिया है, नंबर सिस्टम नंबर रेस तक हो चुका है मेरा, चौदह चैप्टर हो चुके हैं, इनकी पीडीएफ, नोट्स, रिकॉर्डेड वीडियो सब है। डाउट भी अपने आप क्लियर हो जाएंगे, पढ़ना पड़ेगा लेकिन उसके लिए तो परसेंटेज से शुरू कर दो या सिंप्लीफिकेशन से कर दो, आप शुरू कर दो पढ़ना, क्योंकि बहुत अच्छा सिलेबस कवर करवाया मैंने और नए बैच में सिलेबस कवर होगा नहीं, इसलिए मैं ये आपको दे रहा हूँ। ये बैच मेरा अभी चल रहा है, कंटिन्यू चल रहा है, रेलवे का ही बैच है ये पूरा, ठीक है। हाँ, और नंबर सिस्टम कल से शुरू हो जाएगा लाइव नौ बजे, सुबह नौ बजे आपका नंबर सिस्टम शुरू हो जाएगा। तो आप जुड़ो, देखो पढ़ाई अच्छे से करो, सारी चीजें होती चली जाएंगी। कॉस्ट बहुत सस्ती है, आप अफोर्ड कर सकते हो आराम से। एडवांस मैथ होगी फिर, और मीन मोड मीडियन सब होगा, मतलब अच्छे से होगा, कचरा नहीं है, अच्छा है, ठीक है। और क्वालिटी है, है ना, क्वालिटी से ही आप एक बार में सिलेक्शन ले सकते हो और वो जरूरी भी है लेना। अगर आप सारी सब्जेक्ट की तैयारी करना चाहते हो, सारे एग्जाम की तैयारी करना चाहते हो रेलवे की, तो आपको आरआरबी बैच ले लेना है, रेलवे रिकॉर्ड ब्रेकिंग बैच, ये आपको सस्ता पड़ेगा सारी टीचर्स को मिलाकर। अलग अलग लेना चाहते हो अलग अलग भी ले सकते हो, ठीक है। कैसे लेना है, आपके अपनी एप्लीकेशन है quick tricks by Sahil sir, आपका अपना परिवार, पेड कोर्स पर जाएंगे, क्वालिटी चीजें पढ़ें। और मैं यही कहना चाहूंगा कि इमोशनल होकर ना पढ़े, दिमाग से पढ़ें, ठीक है। तो ये सारे आपको बैचेस मिलेंगे, बहुत मजा आ जाएगा पढ़कर। कूपन यहीं की यहीं है, अगर आप ऑफर लगाओगे तो कूपन आपको मिल जाएगा, ठीक है। यहीं की यहीं है, जैसे आप लेने जाओगे ना तो वहां कूपन का एक दिखेगा, तो क्लिक कर देना उस पर, कूपन लग जाएगा आपका, ठीक है। चलिए, कंटेंट अच्छा है, सभी टीचर बहुत अच्छा पढ़ा रहे हैं। हरीश भैया सुबह नौ बजे क्लास लेते हैं, लगातार आपको पढ़ा रहे हैं। आकाश सर आपको क्लास ले रहे हैं लगातार, ठीक है। तो आप इस नंबर पर व्हाट्सअप कर देना अगर कोई इशू आए, बाकी कोई दिक्कत नहीं है, आराम से ले लो। अपनी एप्लीकेशन है quick tricks by Sahil sir application पर जाकर, ठीक है। चलिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। सत्ताईस तारीख को और भी बड़े धमाके होंगे, चीजें अच्छी होंगी और उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोगों को अच्छा लगा हो, सेशन को ढेर सारा आप लोगों ने प्यार दिया हो। हाँ, all the best. Sir, update updated group D और एनटीपीसी के क्वेश्चन लाए सर सीटीएम में। ललिता बोल रही है, ललिता एक बात कहूं क्या, देखो तुमने ध्यान नहीं दिया क्लास में शायद।
यही होता है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, मैं खुश हूं, तुमने कम से कम अपनी राय तो रखी। कई बच्चे तो इतने हेजिटेट होते हैं, वो रखते ही नहीं हमारे सामने कुछ। अभी मैंने पंद्रह करा दिए, दस क्वेश्चन कल करेंगे आके इस सेशन के ही। और हाँ देखो देखो ललिता, क्या है स्पेशल CTM में ALP के रेफरेंस वाले क्वेश्चंस, पीवाईक्यू वाले 18 से 23 तक की जो railway NTPC group D ALP और जेई के क्वेश्चन हुए हैं वो लाने वाला हूं। Latest easy to moderate question, state exam में जो डीआई आती है और ALP टेक्नीशियन ग्रुप डी में जो पूछी गई है वो डीआई, और टॉपिक जो बहुत सारे आपके रहते हैं उनको सबको कवर करेंगे अपन इसमें, ठीक है। हाँ, टेलीग्राम है मैथ बाई Sahil Sir, उस पर आपको पीडीएफ मिल जाती है। हाँ, काफ़ी अपना पॉपुलर टेलीग्राम है काफ़ी दिनों से। टेलीग्राम चैनल ये रहा, ये रहा, ये रहा, ये रहा, ये रहा, math by Sahil sir. <coughs> Okay, take care, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। एप्लीकेशन बैच टाइम है सुबह नौ बजे, आप बाद में भी देख सकते हैं। <clears throat>